आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, तो क्वेश्चन है हमारा, in an economy investment increases by 600 crore. इसका मतलब इन्वेस्टमेंट 600 से बढ़ रही, 600 करोड़ से बढ़ रही है। इसका मतलब डेल्टा आई क्या हो गया 600। If marginal propensity to consume हो गई 0.7, that is MPC equal to 0.7, what is the increase in total national income? तो हमें एमपीसी गिवन है, इससे हमारे multiplier की वैल्यू निकल आएगी, जिस क्योंकि multiplier और एमपीसी में एक रिलेशन होता है जिसको हम लोग ऐसे डिपिक्ट करते हैं, K equal to one upon one minus MPC. तो one upon one minus zero point seven क्या हो गया, वन अपॉन ज़ीरो पॉइंट थ्री। ये पॉइंट हटाएंगे, ऊपर जीरो लगाएंगे, तो के की वैल्यू क्या हो गई टेन बाई थ्री। ठीक है, अभी हम इसको फ्रैक्शन फॉर्म में रखेंगे और उसके बाद हमें क्या निकालना है, what is the increase in total national income, that is हमें डेल्टा वाई कैलकुलेट करना है। ठीक है, अब ये क्या होता है हमारा delta Y upon delta I, that is change in total national income upon change in investment. ये हमने ऊपर निकाला है टेन बाई थ्री से, सॉरी टेन बाई थ्री ही निकाला है। Ten by three equal to delta Y हमें कैलकुलेट करना है और डेल्टा आई हमें गिवन है सिक्स हंड्रेड। अब हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो six hundred into ten upon three equal to delta Y. तो थ्री के टेबल में सिक्स हंड्रेड टू हंड्रेड पे आता है, तो टू हंड्रेड इंटू टेन क्या हो गया हमारा two thousand crore equal to delta Y. मतलब कि जब हमारा M P C zero point seven होगा और जब इन्वेस्टमेंट छः सौ करोड़ से बढ़ेगी तो हमारे जो increase in total national income होगा वो होगा टू थाउजेंड करोड़। तो ये था हमारा क्वेश्चन।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।